जय जैन बंधुओं, मैं Ravi Jainguruji। आज रविवार और रवि पुष्य योग और सर्वार्थ सिद्धि योग दोनों एक साथ। देखिए, हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करना होता है तो हम रवि पुष्य योग और सर्वार्थ सिद्धि योग में आरंभ कर सकते हैं, उसके सफल होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले दोस्तों से सहयोग मिल सकता है, दोस्तों के संपर्क में रहें। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का 45वां काव्य 9 बार पढ़ें। वृषभ राशि वाले प्रॉपर्टी में भाग्य आजमा सकते हैं, प्रॉपर्टी में लाभ होता हुआ दिखाई देता है। क्या करें? अगर संभव हो तो सफ़ेद वस्त्र धारण करें। मिथुन राशि वाले क्रोध से बचें, मानसिक तनाव को हावी ना होने दें। क्या करें? मुनि राज के पास अधिक समय व्यतीत करें। कर्क राशि वाले व्यापार के क्षेत्र में कुछ समस्या आ सकती है, ध्यान देना जरूरी। क्या करें? ओम ह्रीं श्री वासु पूज्य जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। सिंह राशि वाले सेवकों से बहस से बचें, मदद के लिए तैयार रहें। क्या करें? ग्राहकों से संतुलित वार्ता करें। कन्या राशि वाले स्वास्थ्य संबंधी परेशानी को हल्के में ना लें, गंभीर रहें। क्या करें? हल्दी चंदन का टीका माथे पर लगाएं। तुला राशि वाले यात्रा का योग बन सकता है, धर्म स्थल पर जाने का प्रयास करें। क्या करें? सेवकों की यथासंभव मदद करें। वृश्चिक राशि वाले दिन अच्छा है, नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। क्या करें? तले भुने भोजन से परहेज करें। धनु राशि वाले धैर्य बनाए रखें, कुछ रुकावट परेशान कर सकती है। क्या करें? श्री नमोकार महामंत्र की एक माला फेरें। मकर राशि वाले समय अनुकूल है, भाग्य साथ देगा। क्या करें? घर पर 5 मिनट का मौन अवश्य रखें। कुंभ राशि वाले नए काम का योग, रुके कार्य भी बन सकते हैं। क्या करें? पक्षियों को दाना डालें। मीन राशि वाले मौसम को लेकर गंभीर रहें, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। क्या करें? नमो अरिहंताणम की एक माला फेरें। राशिफल के पश्चात बंधुओं अब बात करते हैं आज की सलाह की।
आज की सलाह में ध्यान रखिएगा, विद्या व स्मृति तेज करने के लिए श्री भक्तांबर स्तोत्र का छठे नंबर का काव्य बहुत महत्वपूर्ण होता है। विद्या में आगे बढ़ने के लिए छात्रों को और स्मरण शक्ति जिनकी कमज़ोर है वो बढ़ाने के लिए श्री भक्तांबर स्तोत्र के छठवें काव्य की एक माला रोजाना हल्की आवाज़ में फेरनी चाहिए और अगर समय कम है तो कम से कम 11 बार तो अवश्य पढ़ें, निश्चित रूप से आपको लाभ दिखाई देगा। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है मुंबई से तरुण जैन जी ने। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मैं यह जानना चाहता हूँ कि बरेली उत्तर प्रदेश के निकट जो 23वें तीर्थंकर श्री पार्श्वनाथ भगवान की तप एवं केवल ज्ञान समोसरण भूमि है, क्या वहाँ इस बार भी मोक्ष सप्तमी के अवसर पर कोई कार्यक्रम होने जा रहा है? देखिए तरुण जी, मैं आपको बता दूं कि अहिछत्र वह पवित्र भूमि है जहां पर साक्षात धनेंद्र देव और मां पद्मावती ने आकर अपनी भक्ति से पारसनाथ भगवान पर आए भयंकर उपसर्ग को दूर किया था। और 11 अगस्त 2024 को मोक्ष सप्तमी के पावन अवसर पर इस बार भी यहाँ पर अहिक्षेत्र पारसनाथ सेवा समिति के तत्वावधान में भव्य और अद्भुत कार्यक्रम आयोजित कर निर्वाण लाडू चढ़ाया जाएगा। और गौरव जैन दिल्ली के अनुसार इस बार भी निर्वाण कल्याणक की पूर्व संध्या पर आयोजित भक्ति संध्या में विश्व प्रसिद्ध गायक रुपेश जैन टीकमगढ़ और अक्षय जैन बिजनौर विशेष रूप से अपनी प्रस्तुति देंगे। इस अवसर पर यहाँ पर बहुत भारी संख्या में श्रद्धालु एकत्र होकर प्रभु की भक्ति करते हैं। सभी को इस पवित्र भूमि के दर्शन अवश्य करने चाहिए। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।